सभी पास्टर्स, सेमिनारी और मंडली के सदस्य जो इस अध्याय द्वारा पुराने और नए नियम के प्रकाशित वाक्य की गवाही है, शिनचोनजी ऑनलाइन सेमिनार आप सबका स्वागत है। मेरा नाम इंस्ट्रक्टर गो छल योंग है और आज मैं आपका प्रिसाइडर रहूँगा। पिछले बार हमने जो पार्ट 20 है, वो पुत्र जो विरासत प्राप्त करता है, उसके बारे में हमने पढ़ा था और ये हमने बार्थोलोमे गोत्र के इंस्ट्रक्टर से सीखा था।
To look at the word Shincheonji
तो आज शिनचोनजी इन सभी वचनों की गवाही इसलिए दे सकता है क्योंकि आज जो
and the true reality that all the parables
दृष्टांत हैं वो खुल चुके हैं, जैसे कि अब नियुक्त समय आ चुका है और
that there exists
उन सभी दृष्टांतों को बताने वाले जिन्होंने देखा है और सुना है, वो वाचा के पादरी वो आज हमारे बीच मौजूद हैं, जिन्होंने यीशु के बगल में ये सारी चीज़ें देखी और सुनी और उन चीज़ों की गवाही देते हैं।
who has seen then today
तो आज हमारे पास ये मूल्यवान समय है कि हम पुराने और नए नियम के अध्यायों के जो दृष्टांत है, जो गहरी बातें हैं, उनके वास्तविकताओं को और सही अर्थ को जानने पाए।
and reality.
तो चलिए प्रार्थना के साथ आज के इस समय को शुरुआत करते हैं।
And the earth,
हे परमेश्वर पिता, जिसने आकाश और पृथ्वी की रचना की और सभी जीव के रचनाकार, हम पूरे दिल के साथ आपका धन्यवाद करते हैं कि तूने हमें अध्यायों द्वारा पुराने और नए नियम के प्रकाशित वाक्य की गवाही के इस सेमिनार में इस वचन को सीखने का मौका दिया। तो इस समय जितने भी पास्टर्स हैं, सेमिनारीज हैं, जितने भी मंडली के सदस्य हैं जो इस वचन को पूरी दुनिया से सुन रहे हैं, उन पर तू भरपूर अनुग्रह और आशीष बरसा और उन्हें ऐसे आंख दे, कान दे, ताकि वे समझ सके, ऐसे हृदय दे तो जो इसे जानकर इसे इसका अध्ययन अच्छे से कर सके। और आज के इंस्ट्रक्टर के वचन के माध्यम माध्यम से तो हमें आशीष दे। और ये सारी विनती हम यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। तो अब वो समय आ गया है जब हम जो दृष्टांत है उनके सही अर्थ और वास्तविकताओं के बारे में जानेंगे। आज हम पाठ इक्कीस, सताव और जीत का राज्य शिनचोनजी, इसके बारे में आज सीखेंगे।
Kingdom of Victory,
तो मैं आशा करता हूँ आप अपने दिलों को खोलने पाए और बहुत सारा ज्ञान जो है आप आज जानने पाए। तो अब हम इंस्ट्रक्टर खांगते हो जो मत्ती गोत्र से है उनको बुलाते हैं।
Pastors,
तो सभी पास्टर, सभी थियोलॉजी स्टूडेंट्स और मंडली के सदस्य जो स्वर्ग के राज्य की कामना करते हैं, आप सबसे मिलकर अच्छा लगा। मेरा नाम खांग थे वुन है और मैं मती गोत्र के चर्च से हूँ, जो शिनचोनजी यीशु की कलीसिया से संबंधित है।
Thank you for attending.
आज मैं आप सबका स्वागत करता हूँ, जो आप लोग अध्यायों द्वारा पुराने और नए नियम के प्रकाशित वाक्य की गवाही को सुनने आए हैं।
Old and
तो आज का पाठ होगा पाठ 21 सताव और जीत का राज्य शिनचोनजी। और आज का जो मुख्य संदर्भ होगा वो होगा यूहन्ना आठ और हम मती दस, मती पच्चीस, यूहन्ना सोलह, प्रकाशित वाक्य सात, प्रकाशित वाक्य चौदह और प्रकाशित वाक्य इक्कीस, इन पर भी हम नज़र डालेंगे। तो आज के विषय के बारे में सताव और जय का राज्य, जीत का राज्य, ऐसे पास्टर्स होंगे जो इसके बारे में सुन चुके होंगे, जो आप बाइबल में पढ़कर आपने सीखा होगा, लेकिन कई होंगे जो इससे परिचित नहीं होंगे।
and pastors often give our ear.
तो मैं आपसे विनती करता हूँ कि आप अपने कान इस समय पर लगाएँ ताकि हम परमेश्वर के उद्देश्य, परमेश्वर के बाइबल के गहरी बातों को अच्छे से जान सकें। तो सबसे पहले सताव है ना, उत्पीड़न, उसके बारे में चलिए पढ़ते हैं।
Examining the work of persecution shown in the Bible,
तो जब हम बाइबल में सताव के बारे में पढ़ते हैं तो हम देख सकते हैं कि आध्यात्मिक क्षेत्र में और भौतिक क्षेत्र में दो प्रकार की आत्माएँ मौजूद हैं, एक परमेश्वर की आत्मा, पवित्र आत्मा, और एक शैतान की आत्मा, है ना।
in his greed to become God himself,
और हमने देखा कि जो शैतान है उसने क्या किया, उसने परमेश्वर के साथ विश्वासघात किया और अपने लोभ के लिए ये सारा कार्य किया। तो ये वो विश्वासघाती दुष्ट आत्मा है, शैतान।
appeared in this way, deceived Adam, and ultimately
तो ये जो आत्मा थी जिसने विश्वासघात किया, उसने आदम को भी भरमाया और आदम जो है शैतान के साथ संबंधित हो गया। और आदम के विश्वासघात के वजह से परमेश्वर को इस दुनिया को छोड़ के जाना पड़ा, जैसे कि आप उत्पत्ति छह में देख सकते हैं।
began to rule over the world.
इस वजह से शैतान ने इस पूरी दुनिया पर राज्य किया।
However, God work of restoration.
लेकिन परमेश्वर ने, आप देख सकते हैं, परमेश्वर ने पुनर्रचना का कार्य शुरू किया ताकि इस दुनिया को वो वापस ले सके।
God sent his messengers.
हर युग में परमेश्वर ने अपने दूतों को, अपने नबियों को भेजा ताकि वे परमेश्वर के वचन को लोगों तक पहुँचा सके, परमेश्वर के उद्देश्य को लोगों को बता सके।
Opposed God, blocked
लेकिन हर बार शैतान ने क्या किया? हर बार शैतान ने परमेश्वर का विरोध किया ताकि वो परमेश्वर को इस दुनिया को वापस लेने से रोक सके। तो इसीलिए दो प्रकार की आत्माएँ हर बार लड़ते आए हैं। इसीलिए जो दुनिया के जो पादरी हैं, दुनिया के जो धार्मिक नेता है, उन्होंने परमेश्वर के लोगों को हर युग में क्या है, सताया है और मार डाला है। आदम के समय से ये दुनिया शैतान की हो गई है और ये शैतान की दुनिया है। इसीलिए लोग परमेश्वर के वचन को नहीं सुनते हैं। वो क्या करते हैं? वो परमेश्वर के दूतों को सताते हैं और हर युग में ऐसा ही होते आया है।
As the work of persecution in the Bible.
और इसे हम बाइबल में उत्पीड़न यानी यानी सताव के उस कार्य के माध्यम से देख सकते हैं।
Those who belong to the devil and those which are
इससे हम इससे हम स्पष्ट रूप में जान सकते हैं कि परमेश्वर से संबंधित कौन है और शैतान से संबंधित कौन है।
looking
सताने वाले कौन है और सताव, जिन पर सताव होता है वो कौन है है ना?
that blessed are
ये आप देख सकते हैं। मत्ती पाँच उसके नौ से बारह में आप क्या देख सकते हैं? यीशु मसीह ने क्या कहा? धन्य है वे जो मेल करवाने वाले हैं, क्योंकि वो परमेश्वर के पुत्र कहलाएँगे।
those who were persecuted for righteousness.
और ये भी कहा कि स्वर्ग का राज्य उन लोगों का है जिनको धार्मिकता के कारण सताया जाता है, क्योंकि इससे पहले भी सभी जो नबी थे उनको भी क्या है, सताया गया।
And through their actions, we can clearly
तो जो शैतान के होते हैं वो सताते हैं, दूसरों पर उत्पीड़न करते हैं, और कौन उत्पीड़न करता है और जिन पर उत्पीड़न होता है उससे हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि परमेश्वर की साइड कौन है और शैतान के साथ कौन है।
those all throughout the history of the Bible.
जो परमेश्वर के साथ होते हैं, आप देख सकते हैं बाइबल में हर बार उनको सताया गया है।
The first coming. To understand,
तो पहले आगमन के समय आप उदाहरण में देखिए, पहले आगमन के समय पर आप उदाहरण में देख सकते हैं यूहन्ना आठ उसके चौवालीस से सैतालीस को पढ़ते हैं।
let's read. Verse 44. You belong to your father, the devil.
तुम अपने पिता शैतान से हो और अपने पिता की लालसाओं को पूरा करना चाहते हो।
Was a murderer from the beginning.
वह तो आरंभ से ही हत्यारा है और सत्य पर स्थिर न रहा, क्योंकि सत्य उसमें है ही नहीं।
Lies,
जब वह झूठ बोलता तो अपने स्वभाव से ही बोलता है, क्योंकि वह झूठा है वरन झूठ का पिता है।
tell the truth. You do not
परंतु मैं जो सच बोलता हूँ इसलिए तुम मेरा विश्वास नहीं करते।
guilty of sin.
तुम में से कौन मुझे पापी ठहराता है?
Why
और यदि मैं सच बोलता हूँ तो तुम मेरा विश्वास क्यों नहीं करते?
belongs to God.
जो परमेश्वर से होता है वह परमेश्वर की बातें सुनता है, और तुम इसलिए नहीं सुनते कि परमेश्वर की ओर से नहीं हो।
God. Looking at John chapter 8, verse 45,
तो यूहन्ना आठ को जब हम देखते हैं, यूहन्ना आठ के उसके चौवालीस से हम देखें तो यीशु मसीह ने क्या है, सच्चाई के वचन दिए हैं ना।
the words of John chapter 8, verse
कौन सी वच, कौन से वचन? ऐसे वचन जो स्वतंत्रता प्रदान करते थे। और यूहन्ना आठ उसके इक्यावन में आप देख सकते हैं यीशु मसीह ने अनंत जीवन के बारे में वादा किया, लेकिन यरूशलेम के जो चरवाहे थे, यरूशलेम के जो पादरी थे, उन्होंने क्या किया?
in contrast,
उन्होंने झूठ कहा और उन्होंने मूसा की व्यवस्था पर जोर दिया।
eternal life, they.
Persecuted Jesus.
तो अनंत जीवन पर विश्वास करने के बजाय उन्होंने यीशु मसीह पर सताव किया, उसी मसीह को उत्पीड़न किया, जिन्होंने अनंत जीवन के बारे में गवाही दी थी।
Jerusalem.
तो यीशु मसीह ने उन यरूशलेम के चरवाहों से कहा कि तुम्हारा पिता शैतान है और तुम अपने पिता की तरह झूठ बोलते हो।
Shepherds of Jerusalem at the time who were born of
तो जो यरूशलेम के पादरी थे उस समय पर शैतान के बीच से पैदा हुए थे और झूठ बोलते थे।
who is born of God's seed,
तो इन सब के बीच में यीशु मसीह जो परमेश्वर के बीच से पैदा हुए थे, वे सच्चाई की गवाही देते थे। लेकिन यरूशलेम के जो पादरी थे, जो पहले आगमन के समय पे थे, वे सच्चाई पर विश्वास नहीं करते थे।
in the words of truth.
तो उन्होंने विश्वास क्यों नहीं किया?
The reason
उन्होंने सच्चाई के वचन पर विश्वास क्यों नहीं किया?
shepherds of did not
उसकी वजह यह है कि वे जो यरूशलेम के पादरी थे, यरूशलेम के चरवाहे थे, वे परमेश्वर के नहीं थे, वे शैतान के थे।
see in verse 40.
जी हाँ, आप यूहन्ना आठ उसके सैतालीस में देख सकते हैं।
Ultimately, the shepherds of Jerusalem persecuted and killed
तो अंततः उन यरूशलेम के पादरियों ने क्या किया? यरूश यीशु मसीह को सताया और उनको मार डाला और उनके चेलों को भी सताया।
clearly time of first coming.
तो हम देख सकते हैं कि यरूशलेम के जो पादरी थे, जो पहले आगमन के समय पर थे, वे शैतान से संबंधित थे।
The work of persecution did not end at the first coming.
लेकिन उत्पीड़न का वो जो समय है, वो पहले आगमन में ही पूरा नहीं हुआ। ये आज तक भी पूरा होता है। आज यीशु मसीह के दूसरे आगमन के समय पर भी ये जारी रहता है। आज भी दूसरे आगमन के समय विश्वासियों की स्थिति क्या है?
John 13, verse 39, Jesus
आप मत्ती तेरह उसके उनचालीस में देखो, यीशु मसीह ने क्या कहा?
the time of
यीशु मसीह ने कहा कि कटनी के समय पर जगत का अंत होगा।
therefore to Jesus' second coming.
तो आज दूसरे आगमन के समय पर, है ना, ये जो जगत का अंत होता है, ये विश्वासी दुनिया का अंत है।
At the time of Jesus' second is the world of
ये उस दुनिया का अंत है जिसमें यीशु मसीह ने बीज बोया था, उस खेत का अंत है।
the current state of the world
तो आज विश्वासी दुनिया का अंत क्यों हो जाता है? क्योंकि आज पूरी दुनिया के जो विश्वासी हैं वो बिल्कुल लूका 18 के 8 की तरह है।
through Luke chapter
उनकी जो स्थिति है वो लूका 18 के 8 में हम देख सकते हैं। लूका 18 के 8 में हमने देखा कि यीशु मसीह ने क्या कहा। यीशु मसीह ने कहा कि विश्वासी दुनिया कैसी होगी। लूका 18 का 8 पढ़ते हैं, मैं तुमसे कहता हूं वह तुरंत उनका न्याय चुकाएगा, पर मनुष्य का पुत्र जब आएगा तो क्या वह पृथ्वी पर विश्वास पाएगा?
Jesus says that when the Son of Man comes,
तो यीशु मसीह ने कहा कि जब मनुष्य का पुत्र आएगा तो क्या वह विश्वास पाएगा?
the time when the Son of Man comes is at the second coming
तो ये मनुष्य के पुत्र के दूसरे बार आने का समय क्या है? वो दूसरे आगमन का समय है, है ना?
of the second coming
तो यीशु मसीह ने उस समय क्या कहा? उस समय कहा है कि क्या यीशु मसीह लोगों में विश्वास पाएंगे?
that there aren't many with faith.
लूका 18 के 8 में यह स्पष्ट रूप से दिखा है।
Rebellious.
क्योंकि लोगों की जो विश्वास है वो क्या है? भ्रष्ट हो गई है और वो भी क्या है? विरोध करते हैं।
Is adding to
कोई भी विश्वासी नहीं है। क्यों? क्योंकि सभी लोग प्रकाशित वाक्य में से बढ़ाते हैं और घटाते हैं। जैसे कि प्रकाशित वाक्य 22 उसके 18 से 19 में हम देख सकते हैं।
the traditional churches
तो आज जो पारंपरिक कलीसियाएँ हैं, वो लोग प्रकाशित वाक्य में से बढ़ाते और घटाते क्यों हैं?
found in Revelation chapter 5.
इसका उत्तर आप प्रकाशित वाक्य पाँच में देख सकते हैं।
5, there is a scroll.
प्रकाशित वाक्य पाँच, उसमें आप देखें तो एक पुस्तक है जो सात मोहरों से बंद है और वो परमेश्वर के दाहिने हाथ में है। और ये पुस्तक प्रकाशित वाक्य की पुस्तक है और क्योंकि ये बंद है, कोई भी नहीं था जो इसके अंदर देख सकता था और कोई भी नहीं था जो इसे खोल सकता था। इसीलिए कोई भी नहीं है जो प्रकाशित वाक्य को जान सकता है और उनकी वास्तविकता को जान सकता है, ऐसा कोई भी नहीं है। इसलिए क्या है, लोग बढ़ाते घटाते हैं।
In verse 3 and verse 23.
और जैसे कि प्रकाशित वाक्य अठारह उसके तीन, प्रकाशित वाक्य अठारह उसके तेईस में भी लिखा है कि सभी जातियाँ व्यभिचार की मदिराओं से क्या है, मतवाली हो गई है, जो कि क्या है, झूठे सिद्धांत और लोगों की खुद की टिप्पणियाँ, उससे लोग क्या है, भरमाए गए हैं, सब जो है मतवाले हो गए हैं। ये आज विश्वासियों की स्थिति है। जैसे कि नए नियम में भविष्यवाणी की थी, ये आज सभी दुनिया के विश्वासियों की स्थिति है।
Have added to
आज जो पारंपरिक कलीसियाएँ हैं, वो लोग प्रकाशित वाक्य में से बढ़ाते और घटाते हैं और शैतान से, शैतान की आत्माओं के साथ उनका विवाह हुआ है।
persecution.
और ये नए नियम में भी हम देख सकते हैं कि जो शैतान की आत्माओं के साथ संबंधित होते हैं, वो उत्पीड़न करते हैं, सताव करते हैं।
Then moving on, find out about persecution. Matthew
तो चलिए अब हम आगे चलकर मत्ती दस उसका सोलह से सत्रह से अठारह पढ़े।
against men.
परंतु लोगों से सावधान रहो, क्योंकि वे तुम्हें सभाओं में सौंपेंगे और अपने आराधनालयों में तुम्हें कोड़े मारेंगे। तुम मेरे लिए राज्यपालों और राजाओं के सामने उन पर और अन्य जातियों पर गवाह होने के लिए पेश किए जाओगे।
Jesus prophesied
आमीन। तो हमने देखा ये एक भविष्यवाणी थी जो यीशु मसीह ने पहले आगमन में दी थी। तो यीशु मसीह ने क्या कहा? यीशु मसीह ने कहा कि जो मेरे जन होंगे उन पर उत्पीड़न होगा, ऐसे लिखा यीशु मसीह ने।
God's appointed workers to the local councils,
यीशु मसीह ने कहा कि जो मेरे लोग होंगे उन्हें आराधनालयों में तुम्हें क्या है, सभाओं में ले जाया जाएगा और तुम्हें कोड़े मारे जाएँगे और तुम्हें सताया जाएगा। यानी कि दुनिया के जो अधिकारी हैं वो सताव करेंगे।
This is the persecution.
तो ये वो उत्पीड़न है जो उस समय पर यीशु के चेलों को मिला।
The disciples at the time, God's appointed
और हम देख सकते हैं कि परमेश्वर के लोगों को, परमेश्वर के जो नियुक्त कार्यकर्ता है, उनको इस तरह का उत्पीड़न मिलता है। उसी प्रकार आज भी क्या है, शिनचोनजी पर भी क्या है जब्ती और ज़बरदस्ती ये सभी कार्य हुए। और ये सभी चीज़ें नए नियम के जो भविष्यवाणी है, उनकी पूर्ति के हिसाब से हुआ। और आप अगर मती 25 में देखो, मती 25 में आप देख सकते हैं एक दृष्टांत है जो भेड़ समान विश्वासी है और बकरी समान विश्वासी है। जो भेड़ समान विश्वासी है, वो अपने भाइयों की देखभाली करते हैं। लेकिन जो बकरी समान विश्वासी है, वो अपने भाइयों की देखभाली नहीं करते हैं जब वो हिरासत में बंद होते हैं। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि दूसरे आगमन के समय परमेश्वर के जो नियुक्त कार्यकर्ता होंगे, उन्हें क्या है, हिरासत में डाल दिया जाएगा, है ना? उन्हें बंद कर दिया जाएगा, कैद कर दिया जाएगा। और जैसे कि ये भविष्यवाणी लिखी गई थी, आज शिनचोनजी के जो कार्यकर्ता हैं, उनको भी कैद में डाल दिया गया, उनको भी हिरासत में डाल दिया गया। और ये भी क्या है, दूसरे आगमन के उत्पीड़न की क्या है, उत्पीड़न की वास्तविकता है, जैसे कि नए नियम में लिखा गया था।
John chapter 16, verse 1 to 4.
यूहन्ना 16 में यीशु मसीह ने एक वादा किया कि जो परमेश्वर के जन हैं, उनको क्या है, उनको मारा जाएगा।
Those who become one with the world will persecute
और जो लोग वचन के साथ, जो लोग दुनिया के साथ एक हो गए हैं, वो लोग परमेश्वर के लोगों को सताएँगे।
to the point of even killing them.
और उनको मारने से उनको ऐसा लगेगा कि वो परमेश्वर के लिए कार्य कर रहे हैं, परमेश्वर की महिमा के लिए वो कर रहे हैं, ऐसा उनको लगेगा। परमेश्वर के लोगों को सताने के कारण उनको ऐसा लगेगा कि वो परमेश्वर के लिए कार्य कर रहे हैं। तो आज भी क्या है, शिनचोनजी के लोगों पर भी बहुत क्या है, सताव होता है, उत्पीड़न होता है।
Prophecies of John chapter 16
और ये सभी यूहन्ना 16 के जो भविष्यवाणी है, जो यीशु मसीह ने दिए थे, उसकी पूर्ति है।
according to what they've done.
तो हम जानते हैं कि परमेश्वर और यीशु जो सताते हैं, उनको उनके कार्य के हिसाब से उनका क्या है, प्रतिफल देंगे, उनका न्याय करेंगे। इसके अलावा अगर आप लूका 17 उसके 25 में जाओ, तो यीशु मसीह ने यह कहा कि जो वाचा का पादरी है उसे इस युग द्वारा, है ना, नकार दिया जाएगा और उस पर बहुत उत्पीड़न होगा, ऐसा लिखा है।
About a certain individual,
यीशु आज आत्मा में आते हैं और कहते हैं कि वो व्यक्ति, यानी कि वो वाचा का पादरी, नए नियम का जो वाचा का पादरी, वो बहुत सारे उत्पीड़न उठाएगा और जो पारंपरिक कलीसियाएँ हैं उनके द्वारा क्या है, नकार दिया जाएगा। और ये सारी चीजें क्या है, आज पूरी होती हैं। ये किसी और के समय नहीं है, ये आज के समय के बारे में है। आप प्रकाशित वाक्य ग्यारह के साथ में जाओ तो जो वाचा का पादरी है, नया नियम का वाचा का पादरी जो गवाह है, उसे इस दृष्टांत रूपी क्या है, उस पशु ने मार डाला।
Promised shepherd of Shincheonji has
और इन सभी जो दृष्टांतों की वास्तविकता के हिसाब से जो नए नियम के वाचा के पादरी है, वो अब तक क्या है, दुख और उत्पीड़न और सताव झेलते आए हैं और आज भी वो सताव झेलते हैं।
God in Jesus, which is eternal life.
आज हम शिनचोनजी इस बाइबल के माध्यम से परमेश्वर के उद्देश्य को पूरी दुनिया को सुनाते हैं, लेकिन जो पारंपरिक कलीसियाओं के जो पादरी है वो नहीं विश्वास करते हैं। वो कहते हैं कि वे कुपंथ हैं, वे विधर्मी हैं और क्या है, सताव करते हैं, केवल निंदा करना जानते हैं।
Churches are becoming one with the people of
तो आज जो पारंपरिक कलीसियाओं के जो पादरी हैं और जो उनके मंडली के सदस्य हैं, वो दुनिया के साथ एक होकर शिनचोनजी के जो वाचा के पादरी हैं उनको सताते हैं। ये दूसरे आगमन का क्या है, सताव और उत्पीड़न की वास्तविकता है, जिसके बारे में बाइबल में पहले से ही वर्णन किया गया है।
17.
और ये सभी चीजें मत्ती दस, यूहन्ना सोलह, लूका सत्रह के हिसाब से पूरा होता है।
Persecute,
तो आज हम देख सकते हैं कि जो सताते हैं और जिन पर सताव होता है उनकी हम वास्तविकता देख सकते हैं।
persecute today,
तो जो सताते हैं उनकी वास्तविकता कौन है? वे पारंपरिक कलीसियाएँ हैं और उनके मंडली के सदस्य हैं, जैसे कि प्रकाशित वाक्य छह में हम देख सकते हैं।
it's a promise.
वे परमेश्वर के वचन को अपने हिसाब से उनकी व्याख्या करते हैं, अपने सोच से व्याख्या करते हैं और उन सब पर सताव करते हैं जो उनके हिसाब से नहीं चलते हैं।
Sons who are not harvested.
वे शैतान के संतान हैं जिनकी कटनी नहीं हुई है,
They are born of the devil's seed. They are not harvested.
और क्योंकि वो शैतान के बीच से जन्मे हैं और क्योंकि उनकी कटनी नहीं हुई है, नहीं हुई है, वे शैतान के साथ एक होते हैं और सताव करते हैं। जो भी उनके हिसाब से नहीं चलता है उन पर वो सताव करते हैं। और आज कौन है जो जिन पर सताव होता है?
The reality Revelation
जी हाँ, आज जिन पर सताव होता है वो प्रकाशित वाक्य सात में वो नए राज्य और नए लोग, वो बारह गोत्र है जिन पर सताव होता है।
they are God's sons,
ये परमेश्वर के सन, परमेश्वर के वो पुत्र हैं जो परमेश्वर के बीच से जन्मे हैं और प्रकाशित वाक्य चौदह के हिसाब से उनकी कटनी की गई है।
harvested.
और जिनकी कटनी की गई है और जिनकी कटनी नहीं की गई है वो आज स्पष्ट रूप से क्या है, उनका विभाजन हम कर सकते हैं, जैसे कि मत्ती तेरह उसके चौबीस से तीस में लिखा है और मत्ती तेरह उसके सैंतीस से उनचालीस में लिखा है।
Continue to persecute
कटनी के समय पर, जो कि जगत के अंत के समय पर क्या होगा, जो शैतान के संतान है वे क्या है, जब तक जलाए नहीं जाएँगे तब तक क्या है, उत्पीड़न करते रहते हैं, करते रहते हैं।
God's sons were harvested.
लेकिन जो परमेश्वर के संतान है वो सताव से गुजर कर इस परमेश्वर के राज्य में आशीष पाते हैं। आज शिनचोनजी के बारह गोत्र परमेश्वर के वचन के माध्यम से जय पाने पाते हैं।
Find out
तो जय पाने के लिए जो प्रोसेस है, जो क्रिया है, उसके बारे में चलिए पढ़ते हैं।
victorious means that
तो ये लोग जय इसलिए पाते हैं क्योंकि उन्होंने युद्ध में लड़ाई लड़ाई लड़ी है है ना? जी हाँ। तो जब हम प्रकाशित वाक्य तेरह में देखते हैं तो पहला युद्ध होता है। इसमें जो शैतान से संबंधित लोग हैं, जो पशु है, वो जय पाता है। लेकिन दूसरी, दूसरा युद्ध जो होता है, वो प्रकाशित वाक्य बारह में होता है। तो प्रकाशित वाक्य बारह में जो दूसरा युद्ध होता है, उसके परिणाम को देखने के लिए प्रकाशित वाक्य बारह उसके नौ से ग्यारह पढ़ते हैं। और वह बड़ा अजगर अर्थात वही पुराना सांप जो शैतान कहलाता है और सारे संसार का भरमाने वाला है, पृथ्वी पर गिरा दिया गया और उसके दूत उसके साथ गिरा दिए गए। फिर मैंने स्वर्ग पर से यह बड़ा शब्द आते हुए सुना, अब हमारे परमेश्वर का उद्धार, सामर्थ्य, राज्य और उसका मसीह का अधिकार प्रकट हुआ है, क्योंकि हमारे भाइयों पर दोष लगाने वाला जो रात दिन हमारे परमेश्वर के सामने उन पर दोष लगाया करता था, गिरा दिया गया है। और वे मेमने के लहू के कारण और अपनी गवाही के वचन के कारण उस पर जयवंत हुए, क्योंकि उन्होंने अपने प्राणों को प्रिय न जाना, यहाँ तक कि मृत्यु भी सह ली।
Revelation chapter 12 is regarding the second the promised
प्रकाशित वाक्य बारह उस दूसरे युद्ध के बारे में है।
comes.
इसमें जो वाचा के पादरी है, जो जय पाता है, और उसके भाई क्या करते हैं, वे उस अजगर के समूह से लड़ते हैं और वे मेमने के लहू और अपने गवाही के वचन से जय पाते हैं। ये एक आध्यात्मिक युद्ध है। इसमें जो परमेश्वर के साथ संबंधित है वो जय पाते हैं।
Were defeated in the first war.
जो चुने गए जन थे प्रकाशित वाक्य छह में, जो पहले युद्ध में वो हार गए, लेकिन दूसरे युद्ध में जो परमेश्वर के जो चुने गए लोग हैं वे लोग जय पाते हैं। जय पाने वाला और उसके भाई वो जय पाते हैं। और उन्होंने क्या है, अपनी जान को भी क्या है, बाजी पर लगा दी और इसके माध्यम से, सच्चाई के माध्यम से वो जय पाते हैं और वो अजगर पर जय पाते हैं। और इसके वजह से अब परमेश्वर का राज्य सामर्थ्य जो है प्रकट होने पाता है। उससे पहले परमेश्वर का राज्य, उद्धार, सामर्थ्य नहीं थे, लेकिन जब से वो लोग लड़कर जय पाते हैं तब से परमेश्वर का राज्य, उद्धार, सामर्थ्य ये सब प्रकट होने पाता है।
God's kingdom that is created as a result of overcoming is Shincheonji, Church of Jesus.
तो क्योंकि इन लोगों ने जय पाया, इसीलिए शिनचोनजी जो यीशु की कलीसिया साक्षी के तंबू का मंदिर, इसकी स्थापना होती है। और ये सभी चीजें प्रकाशित वाक्य पंद्रह के हिसाब से पूरी हुई है।
Shincheonji is equipped with the word of truth.
तो आज शिनचोनजी परमेश्वर के वचन से लैस है और हम उत्पीड़न पर भी जय पाते हैं और परमेश्वर ने नए नियम के वादाओं के हिसाब से इन सभी चीजों को पूरा किया है।
Salvation and judgment.
और परमेश्वर आज उद्धार और न्याय का कार्य आज करते हैं।
Going to Revelation chapter 15 and 16.
Those who overcome in
तो हम जब प्रकाशित वाक्य पंद्रह में जाते हैं, प्रकाशित वाक्य हम पंद्रह में जाते हैं और प्रकाशित वाक्य सोलह में हम जाते हैं तो हम देख सकते हैं कि जय पाने वाले कौन है?
those who are victorious.
शिनचोनजी यीशु की कलीसिया साक्षी के तंबू का मंदिर। क्योंकि वो लोग जय पाते हैं, वे लोग कोप के कटोरे बन जाते हैं। प्रकाशित वाक्य सोलह में वे लोग कोप के कटोरे बन जाते हैं और उन कोप के कटोरों को उन विश्वासघातियों और विनाशकों पर उंडेला गया। परमेश्वर का जो कोप है, जो उन कटोरों में भरा हुआ था, वो विश्वासघातियों और विनाशकों उन पर उंडेला जाता है और उनका न्याय होता है।
Of demons, Babylon.
तो इसके वजह से प्रकाशित वाक्य अठारह में जो शैतान का राजा है बाबुल, उसका न्याय होता है और प्रकाशित वाक्य अठारह में उसका खात्मा हो जाता है। प्रकाशित वाक्य अठारह में बाबुल के न्याय के बाद प्रकाशित वाक्य उन्नीस में आप देख सकते हैं कि आत्मा और शरीर का जो विवाह भोज है वो खुलने पाता है। परमेश्वर के परमेश्वर के जो आ, बैल है और मोटे पशु है उनका न्याय होता है और लोगों को आमंत्रित किया जाता है। और जो लोग आते हैं वे लोग यीशु मसीह, वे लोग स्वर्गदूत और जो शहीदों की आत्मा है उस विवाह भोज में वो लोग भाग लेते हैं। और उसके पश्चात प्रकाशित वाक्य बीस में शैतान को पकड़ लिया जाता है और कुंड में डाल दिया जाता है और उसके बाद प्रथम पुनरुत्थान पूरा होता है। तो जो लोग इस प्रथम पुनरुत्थान में भाग लेंगे
Participate in the first resurrection and flesh of those
वे लोग कौन हैं? वे वे लोग हैं जो
of Revelation chapter 19.
विवाह भोज में आत्मा और शरीर भाग लेते हैं, वे लोग उस प्रथम पुनरुत्थान में भाग लेते हैं। यानी कि जिन लोगों को पशु का चिन्ह नहीं मिला और शहीदों की आत्मा, ये लोग एक हो जाते हैं। आत्मा और शरीर एक हो जाते हैं और उस प्रथम पुनरुत्थान में भाग लेते हैं और वे मसीह के साथ हजार साल तक राज्य करते हैं।
Revelation chapter 19. There's
क्योंकि शैतान के जो सभी आ, सेना है, शैतान के सभी जो लोग हैं उनको पकड़ लिया गया है ना, इसीलिए शैतान का जो राज्य है वो पूरा हो जाता है, खत्म हो जाता है और परमेश्वर आकर राज्य कर सकते हैं।
comes to an end.
तो पिछले 6000 साल से आदम के पाप के बाद
This world, there's no peace.
शैतान अब तक राज्य करता आया था और इस दुनिया में क्या है, शांति नहीं थी और उत्पीड़न होता था।
Kingdom of heaven.
लेकिन क्योंकि शैतान का राज्य खत्म हो जाता है और परमेश्वर का राज्य शिनचोनजी ये आज पूरा होने पाता है, इसीलिए आज
He comes to in Revelation chapter 20,
परमेश्वर शिनचोनजी में आते हैं, जैसे कि प्रकाशित वाक्य 21 उसके 1 से 6 में लिखा है।
verse 1.
तो चलिए प्रकाशित वाक्य 21 उसका 1 से 6 पढ़ें।
And a new earth.
फिर मैंने नए आकाश और नई पृथ्वी को देखा, क्योंकि पहला आकाश और पहली पृथ्वी जाती रही थी और समुद्र भी ना रहा था। फिर मैंने पवित्र नगर नए यरूशलेम को स्वर्ग से परमेश्वर के पास से उतरते देखा और वह उस दुल्हन के समान थी जो अपने दूल्हे के लिए श्रृंगार किए हो।
फिर मैंने सिंहासन में से किसी को ऊँचे शब्द से ये कहते सुना, देख, परमेश्वर का डेरा मनुष्यों के बीच में है और वह उनके साथ डेरा करेगा और वे उसके लोग होंगे और परमेश्वर आप उनके साथ रहेगा और उनका परमेश्वर होगा और वह उनकी आँखों से सब आँसू पोंछ डालेगा और इसके बाद मृत्यु न रहेगी और न शोक और न विलाप न पीड़ा रहेगी, पहली बातें जाती रही। और जो सिंहासन पर बैठा था उसने कहा, मैं सब कुछ नया कर देता हूँ। फिर उसने कहा, लिख ले, क्योंकि ये वचन विश्वासयोग्य और सत्य है। फिर उसने मुझसे कहा, ये बातें पूरी हो गई हैं। मैं अल्फा और ओमेगा हूँ, आदि और अंत हूँ। मैं प्यासे को जीवन के जल के सोते में से सेत में पिलाऊँगा।
The previous world, which has become corrupt,
तो इससे पहले की जो दुनिया थी, जो भ्रष्ट दुनिया थी, जो पहला आकाश और पहली पृथ्वी थी, वो बीत जाती है और नया आकाश और नई पृथ्वी, नया आकाश नई पृथ्वी, शिनचन शिंजी। तो शिनचनजी आज स्थापित किया जाता है, जो सत्य के माध्यम से स्थापित किया गया है। तो आज शिनचनजी उस वाचा के पादरी से जो जय पाते हैं, बाइबल के भविष्यवाणियों के हिसाब से बनाए गए हैं।
clear proof
और आज ये स्पष्ट वो सबूत है कि हम आज सच्चाई के माध्यम से जय पाने पाते हैं। और परमेश्वर का जो पवित्र नगरी नया यरूशलेम है, जो स्वर्ग का राज्य है, वो नीचे उतरकर इस नए आकाश और नए पृथ्वी पर एक होने पाता है।
there is no more death or
इसके वजह से और कोई मृत्यु न होगी और न शोक, न विलाप, न पीड़ा रहेगी। कहाँ? उस नए आकाश नए पृथ्वी शिनचनजी में।
meaning everything is
इसका मतलब यह है कि सभी चीजें परमेश्वर के बाइबल के हिसाब से पूरी होती हैं, उनके वायदों के हिसाब से पूरी होती हैं।
promise. God's will and
ये परमेश्वर का उद्देश्य है और उन, उनका ये, उनकी ये उनकी ये युक्ति है और हम सभी विश्वासियों की भी आशा यही है। तो आज सभी विश्वासियों को क्या करना चाहिए? आज हमें अपने उस आशा को पूरा करने के लिए क्या करना चाहिए? जी हाँ, हमें आज इस सच्चाई के राज्य में आने की जरूरत है, इस शिनचनजी में जहाँ सच्चाई का वचन मिलता है। आज शिनचनजी ने बारह गोत्रों के एक लाख चवालीस हजार को मुहरित किया, जैसे कि प्रकाशित के साथ उसके एक से आठ में लिखा है।
Also, like it says in
इसके अलावा प्रकाशित के साथ उसके नौ से चौदह में आप देखो तो क्या लिखा है? उसमें लिखा है कि एक लाख चवालीस हजार लोगों के मोहरित किए जाने के बाद वो महान भीड़ निकलेगी जो महा, जो श्वेत कपड़े पहने होंगी, वो महान क्लेश में से निकलेंगे।
is testifying.
और इस कार्य के लिए आज शिनचोनजी के लोग प्रकाशित वाक्य के सभी भविष्यवाणियों और पूर्ति के 5W और 1H इसके माध्यम से गवाही दे रहे हैं। आज शिनचोनजी ऑनलाइन सेमिनार के माध्यम से आज पूरी दुनिया को ये गवाही बाहर जा रही है। पूरी दुनिया के जो पास्टर्स हैं, जो इस वचन को सुनते हैं, वे लोग इसकी गवाही को सुनकर वे काफ़ी चकित होते हैं और आज हमारे साथ एक होना चाहते हैं। आज बहुत सारे चर्चेस, बहुत सारे सिद्धांत हमारे साथ एक होकर एमओयू समझौता ज्ञापन साइन करके हमारे साथ आगे कार्य करना चाहते हैं। कई लोग इस शिनचोनजी में आ रहे हैं सच्चाई को सीखने के लिए। हम देख सकते हैं कि 2019 में एक लाख लोगों ने ग्रेजुएशन किया और आज इस साल भी, इस साल भी हम एक लाख लोगों के ग्रेजुएशन का तैयारी कर रहे हैं। ये किसी व्यक्ति का कार्य कैसे हो सकता है? ये मनुष्य का कार्य कैसे हो सकता है?
Are at Shincheonji.
ये आज मुमकिन इसलिए है क्योंकि परमेश्वर और यीशु आज शिनचोनजी में है।
We can know through this
तो आज इसके बारे में हम क्या जान सकते हैं?
created according to the Bible after
आज हम इसलिए जान सकते हैं कि आज जो जय का राजा है, जीत का राजा है शिनचोनजी, वो जय पाता है और आज जो बारह गोत्र हैं वे उस साक्षी के तंबू के मंदिर की वास्तविकता है।
were persecuted as it was
आज जो शिनचोनजी यीशु की कलीसिया के जो बारह गोत्र हैं उन पर भी बहुत उत्पीड़न हुआ, उन पर भी बहुत सताव हुआ, जैसे कि आप मत्ती दस में, यूहन्ना सोलह में, है ना, देख सकते हैं।
to the whole world.
लेकिन आज शिनचोनजी तब भी इन जीत के बारे में पूरी दुनिया को गवाही दे रहे हैं। इसीलिए अगर कोई सच्चा विश्वासी है तो लोग मनुष्यों के अधिकार से न्याय ना करें, लेकिन उस जगह को ढूंढें जहाँ सच्चाई मिलती है। ये वो सच्चा विश्वासी जीवन है। हम ऐसे विश्वासी बने जिसके विश्वास को परमेश्वर और यीशु स्वीकार कर सके और अनंत जीवन और स्वर्ग के राज्य को हम पा सकें। तो चलिए आज के निष्कर्ष में चलते हैं। बाइबल में हम देख सकते हैं कि हर युग में सताने वाले भी थे और जिन पर सताव होता है वो लोग भी थे। जो सताते हैं वो शैतान से संबंधित होते हैं और जिन पर सताव होता है वे परमेश्वर के साथ संबंधित होते हैं। और हर युग में ऐसा ही होता आया है, हम बाइबल में देख सकते हैं। हर युग में जो परमेश्वर के लोग होते हैं उन पर सताव होता है और जो शैतान के होते हैं वो सताते हैं, वो निंदा करते हैं। और जैसे कि यूहन्ना आठ में हमने देखा है ना कि वो झूठ बोलते हैं और वो निंदा करते हैं, वो सताव करते हैं। तो उनके कार्यों से हम साफ-साफ देख सकते हैं कि परमेश्वर के साथ कौन है और शैतान से संबंधित कौन है।
इस तरह का सताव आज भी पूरा होता है, आज भी हो रहा है। आज जो लोग सताते हैं, वे कौन है? वे पारंपरिक कलीसियाओं के पादरी और उनके मंडली के सदस्य हैं, जैसे कि प्रकाशित वाक्य छह में हम देख सकते हैं। और जिन पर सताव होता है, वो प्रकाशित वाक्य सात के नए राज्य, नए लोग हैं जो बारह गोत्र से संबंधित हैं। आज हमें देखने की ज़रूरत है कि इस तरह का उत्पीड़न आज नए नियम के प्रकाशित, नए नियम के भविष्यवाणी के हिसाब से पूरा हो रहा है। तो आज एक जीत का राज्य है जो इन सभी उत्पीड़नों पर जय पाता है और परमेश्वर के बाइबल के भविष्यवाणियों के हिसाब से पूरा होता है। ये शिनचोनजी यीशु की कलीसिया साक्षी के तंबू का मंदिर है। ये बारह गोत्र हैं। आज शिनचोनजी यीशु की कलीसिया के बारह गोत्र आज नए नियम प्रकाशित वाक्य के भविष्यवाणियों के हिसाब से पूरी हुई हैं और इन पर बहुत उत्पीड़न होता है, बहुत निंदा होती है, लेकिन तब भी इन्होंने जय पाकर इनकी कटनी हुई है और इन्हें मुहरित किया गया है। और प्रकाशित वाक्य इक्कीस में कहा गया है कि परमेश्वर स्वर्ग का राज्य, पवित्र नगरी नया यरूशलेम, ये शिनचोनजी पर आएँगे और परमेश्वर यहाँ युगानुयुग क्या है, राज्य करेंगे। तो जो परमेश्वर के लोग हैं वे लोग इसे सुनकर काफी खुश होंगे, है ना, वे हर्षोल्लास होंगे। लेकिन जो शैतान के लोग होंगे वो क्या है, बुरा मानेंगे, वे और उत्पीड़न करना शुरू कर देंगे। तो हम खुद देख सकते हैं कि क्या मैं परमेश्वर के साथ हूं कि क्या मैं शैतान के साथ हूं। जो परमेश्वर के लोग होंगे वो खुश होंगे इस चीज से, इस वचन को, इस सच्चाई को सुनकर, लेकिन जो शैतान के लोग हैं वो और भी बुरा मान जाएँगे, है ना। तो आज जितने भी पास्टर्स हैं, जितने भी मंडली के सदस्य हैं, थियोलॉजियंस हैं, क्या आपने इस वचन को अच्छे से सुना? अगली बार हम नए नियम के उस व्यवस्था को देखेंगे जिसे रखना जरूरी है, और उसका संदर्भ होगा इब्रानियों आठ। नए नियम की क्या व्यवस्था है जो हमें अवश्य रखने की जरूरत है, और जो लोग उस नई वाचा को रखते हैं, उस नए नियम को रखते हैं, उनकी वास्तविकता क्या है और कौन है जो उसे नहीं रखते हैं, उन वास्तविकताओं के बारे में हम अगले पार्ट में देखेंगे। तो अगली बार जो इंस्ट्रक्टर आएँगे वो आपको इस गवाही को और अच्छे से देने पाएँगे। तो कृपया आप लोग पूरे दिल के साथ और आशा के साथ अगली बार भी आने पाए। तो अगली बार दोबारा मिलेंगे।
That we are one
तो अंत में मैं वी आर वन का नारा लगाऊँगा, क्योंकि हम सब परमेश्वर और यीशु में एक हैं।
nationality and religion.
सभी जातियों, सभी देशों और धर्मों से आगे निकलकर हम सब लोग परमेश्वर में एक हैं। वी आर वन. तो अंत में हम सब प्रार्थना करते हैं।
Father God, you are the creator of the heavens.
And the earth and all creation, and you are
हे परमेश्वर पिता, तू आकाश और पृथ्वी का रचनाकार है और तू प्रेम और अनुग्रह से भरपूर है।
to you for
हम आपका धन्यवाद करते हैं कि तूने हमें शिनचोनजी ऑनलाइन सेमिनार करने का आयोजित करने का मौका दिया, जिसके माध्यम से हम पुराने और नए नियम के जो प्रकाशित वाक्य हैं, उनके अध्यायों के द्वारा गवाही दे रहे हैं।
revelation of the
आज हमने पाठ 21 वो सताव और जीत का राजा शिनचोनजी, इसके बारे में अध्ययन किया।
persecuted those
हर युग में शैतान के लोग सताव करते आए हैं और हर युग में तेरे लोगों पर सताव हुआ है। आज भी बाइबल के हिसाब से सताव होता है, लेकिन आज हम सच में जानने पाए कि शिनचोनजी जीत के माध्यम से, सच्चाई के माध्यम से जय पाने पाया है और इसके माध्यम से इस दुनिया में शांति होने पाए और स्वतंत्रता होने पाए। तो हमारे सभी आशाओं की तू देखभाल कर, हमारी रक्षा कर। और आज जितने भी पास्टर्स हैं, पूरी दुनिया की जो मंडली है,
to God and Jesus.
तुझसे वो इस वचन के द्वारा, इस वचन के द्वारा वो मिलने पाए और इसके माध्यम से तुझे महिमा मिले।
Be with everyone
और आज जितने भी लोग इस सेमिनार में जुड़े हैं, उन्हें तू भौतिक रूप में और आत्मिक रूप में उनकी मदद कर और उनके सभी कार्यों में तू उनकी सहायता कर।
spirit and work.
ये सारी विनती हम यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, जिन्होंने हमें मृत्यु से जीवन में लेके आए।
Amen.
आमीन।
Thank you for listening to the end.
तो अंत तक सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
God make a new covenant with his people? And what is the
तो परमेश्वर ने अपने लोगों के साथ एक नई वाचा क्यों बनाई
keep it?
और आज वो नई वाचा क्या है जो हमें रखना अनिवार्य है और हम कैसे रख सकते हैं? और जो लोग उस वचन, उस वाचा को रखते हैं और वाचा को नहीं रखते हैं, उनका क्या परिणाम होगा? हम अगली बार उसका उत्तर जानेंगे।
Till
यीशु मसीह ने क्या कहा? यीशु मसीह ने कहा कि ये फसह का भोजन वो तब तक दोबारा ना खाएँगे जब तक वो पिता के राज्य में पूरा ना हो। तो ये फसह का भोजन क्या है जो हम पिता के राज्य में खाएँगे?
covenant is so clearly recorded
तो जो नए वाचा को रखते हैं वो सच में स्पष्ट रूप से बाइबल में लिखा गया है।
Gospels of the New Testament. Yes, as you saw in the video, the seminar held next
तो आपने वीडियो में देखा कि अगले बार का जो सेमिनार होगा उसका शीर्षक होगा
of the law must be the time is the same.
नए नियम की व्यवस्था जो आज हमें रखना अनिवार्य है।
So I hope that everyone
और अगली बार भी हम इसी समय पर मिलेंगे।
will all be the one
तो मैं आशा करता हूँ कि अगली बार हम सब जुड़ें और हम सब लोग स्वर्ग के राज्य प्रवेश करने के योग्य बने, क्वालिफाइड बने, जिसकी हम सब लोग आशा करते हैं।
so Revelation New Testament Shincheonji Online
अध्यायों द्वारा पुराने और नए नियम के प्रकाशित वाक्य की गवाही। शिनचोनजी ऑनलाइन सेमिनार आज पूरी दुनिया में इसका हमारे आधिकारिक यूट्यूब चैनल द्वारा 24 अलग-अलग भाषाओं में प्रसारित किया जा रहा है।
down Revelation seminars Testimony on prophecy
इसके अलावा हमारे इस प्रकाशित वाक्य सेमिनार के माध्यम से जो कि
and the introductory testimony on the parables of the secret
जो भविष्यवाणी है और उनकी पूर्ति है, इन सभी सेमिनार्स के माध्यम से
many from all over the world
सभी पास्टर्स और पूरी दुनिया के जो सिद्धांत हैं, वे लोग इसमें बहुत रुचि ले रहे हैं और हमारे साथ एमओयू समझौता ज्ञापन साइन कर रहे हैं ताकि वे शिनचोनजी के साथ एक हो सकें।
and are signing MOU other if you have about Shincheonji Church
तो आज के सेशन के बारे में अगर आपको कोई भी संदेह है या प्रश्न है या शिनचोनजी के बारे में आपको जानना चाहते हैं तो इन दिए गए दिए गए नंबर्स पर आप कभी भी संपर्क कर सकते हैं।
number kind and detailed guidance.
हम आपसे विस्तार में बात करने की कामना करते हैं।
At this time, we will pray the prayer the Lord taught us to pray and end the online
तो इस समय पर हम उस प्रार्थना को करेंगे जो प्रभु ने हमें सिखाया। तो आज प्रभु प्रार्थना से हम शिनचोनजी ऑनलाइन सेमिनार का अंत करते हैं।
in heaven.
चलिए प्रार्थना करें।
Hallowed be your name.
हे हमारे पिता, तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे ही पृथ्वी पर भी हो।
Your will on earth as our daily bread.
हमारे दिन भर की रोटी आज हमें दे, और जिस प्रकार हम अपने अपराधियों को क्षमा करते हैं वैसे ही हमारे अपराधों को तू क्षमा कर, और हमें परीक्षा में ना ला, परंतु बुराई से बचा, क्योंकि राज्य और पराक्रम और महिमा सदा तेरे ही हैं।
We also forgiven not into temptation from the evil one. Kingdom, power, and ever. Amen.
आमीन।
To everyone who joined us, we sincerely thank you.
तो सबका जो आज यहाँ जुड़े, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।